इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Napra D 500 tablet एनाल्जेसिक नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। इसका उपयोग माइग्रेन के सिरदर्द और रुमेटीइड गठिया, गठिया और कष्टोत्तर्व यानी कि मासिक धर्म में दर्द जैसी स्थितियों से जुड़े दर्द के उपचार में किया जाता है। माइग्रेन एक ऐसी स्थिति है जिसमें तीव्र सिरदर्द होता है। दर्द है एक लक्षण जो विभिन्न अंतर्निहित स्थितियों के कारण होता है। Napra D 500 tablet दो दवाओं का एक संयोजन है, नेप्रोक्स और डोमपरिडोन। नेप्रोक्स एक गैर स्टेरायल विरोधी भड़काऊ दवा यानी कि एनएसएआईडी है, जिसका उपयोग विभिन्न स्थितियों से जुड़े दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। डोमपरिडोन एक एंटीमेटिक एजेंट है और मतली या उल्टी के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। Napra D 500 tablet दर्द को दूर करने के लिए रोगसूचक उपचार प्रदान करता है। Napra D 500 tablet खुराक के रूप में उपलब्ध है। मौखिक गोली। इन गोलियों को एक पूरे गिलास पानी के साथ मुंह से निगल लिया जाता है। अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई दवा लें। घटाना या बढ़ाना नहीं डॉक्टर की सलाह के बिना खुराक। Napra D 500 tablet के आम दुष्प्रभाव मुंह का सूखापन, पेट में दर्द, कब्ज, उनींदापन, चक्कर आना, दृश्य गड़बड़ी, सुनने की समस्याएं और सिर दर्द हैं। यदि आपको कोई असुविधा महसूस हो तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपको नेप्रोक्स, डोमपरिडोन, अन्य एनएसएआईडी या अन्य दवाओं से कोई ज्ञात एलर्जी है। इसके अलावा अगर आपको दर्द निवारक दवाओं के कारण दिल की ताल की समस्या या अल्सर का इतिहास है तो डॉक्टर को सूचित करें। पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के रोगियों, पहले से मौजूद हृदय रोग जैसे हृदय गति रुकना, उच्च रक्तचाप या स्ट्रोक, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल रक्तस्राव यानी कि दर्द निवारक के कारण गैस्ट्रिक अल्सर, अस्थमा, यकृत रोग, गुर्दे की बीमारी या रक्तस्राव विकार जैसे श्वसन रोग के रोगियों को नापरा का उपयोग करना चाहिए। डी 500 टैबलेट केवल डॉक्टर द्वारा निर्धारित किए जाने पर।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।